डी एम के नेता उदयनिधि stalin को सनातन से दिक्कत, बिहार के शिक्षा मंत्री को रामचरितमानस से नफरत, स्वामी प्रसाद मौर्य हिंदू धर्म को कहते हैं धोखा, tmc, आप और jdu का विवाद से नहीं है इत्तेफाक।
अधम जात में विद्या पाए, भयहु जथा ही दूध पिलाए। यानी अधम मतलब होता है नीच।
ऐसा दोस्त तो दुश्मन की क्या जरूरत, ये लाइन अब इंडिया पर सटीक बैठता है। हिंदू और सनातन धर्म के साथ साथ धर्म ग्रंथों के खिलाफ बोलना गैर भाजपाई पार्टियों के कुछ नेताओं के लिए शौक या यूं कहे कि धंधा बन गया है। लेकिन इन्हें शायद यही नहीं पता कि इनकी इस सियासी मंशा का फायदा सीधे सीधे बीजेपी को मिल सकता है। शायद यही वजह है कि बीजेपी यहां पर आगे दिखाई पड़ रही है। विपक्षी गठबंधन इंडिया में शामिल कई दलों और उनके नेता इनके बयानों से भी किनारा करते हुए नजर आ रहे हैं। कभी हिंदी, कभी हिंदू और कभी सनातन धर्म, इसकी बुराई करना इंडिया गठबंधन का कर। लेकिन इसी इंडिया के अंदर दिख रहे दो चेहरे, वोट के लिए कोई आक्रामक तो कोई चुप रह रहे। धर्म के साथ मजाक पर मचा है चौतरफा बवाल। क्या ऐसे जीतेगी इंडिया, सब पूछ रहे सवाल। ये कुछ लाइनें इंडिया गठबंधन की हालिया दशा बताती है। pmmodi और NDA को हराने के लिए सभी दल एक साथ तो आ गए, लेकिन इतिहास गवाह है कि देश में अलग अलग हिस्सों में rajneeti का रूप स्वरूप, तौर तरीका और मुद्दे भिन्न भिन्न है। देश के दक्षिण भाग की rajneeti विकास पर आधारित है, लेकिन यही rajneeti जब उत्तर bharat की तरफ शिफ्ट हो जाती है तो वो धीरे धीरे जाति और धर्म पर अटकने लगती है। ऐसे में दक्षिण और उत्तर भाग की इंडिया गठबंधन का एक दूसरे के साथ कदम से कदम मिलाकर चलना मुश्किल लग रहा है। अब आपको कुछ उदाहरण के जरिए समझाते हैं। सबसे पहले इन तस्वीरों को देखिए। nitishkumar के मंत्रिमंडल में rjd कोटे से शिक्षा मंत्री है चंद्रशेखर, जो रामचरितमानस और इसके रचनात्मक तुलसीदास के प्रति लगातार हमलावर रहे हैं। कभी इसे नफरती ग्रंथ बताते हैं तो अब उनकी नजर में रामचरितमानस सबसे खतरनाक जहर यानी कि पोटासियम साइनाइड के समान है।
ये जो ग्रंथ हैं नफरत को बोने वाले, एक एक युग में मनुस्मृति, दूसरे युग में रामचरितमानस और तीसरे युग में गुरु गोवलकर का बंच ऑफ थॉट, ये दुनिया को नफरत, हमारे देश को, समाज को नफरत में बांटती है। नफरत देश को महान नहीं बनाएगा, जब भी कभी महान बनाएगा तो मोहब्बत ही बनाएगा।
अब दूसरी तस्वीर देख लीजिए। tamilnadu के सी एम एम के stalin के बेटे और युवा मामलों के मंत्री उदयनिधि stalin ने सनातन पर भड़काऊ बयान दिया था। उन्होंने पहले तो सनातन धर्म की तुलना डेंगू मलेरिया से की और फिर कहा कि सनातन का सिर्फ विरोध नहीं किया जाना चाहिए बल्कि इसे खत्म ही कर देना चाहिए। सनातन का सिर्फ विरोध नहीं किया जाना चाहिए बल्कि इसे समाप्त ही कर देना चाहिए। सनातन धर्म सामाजिक न्याय और समानता के खिलाफ है। कुछ चीजों का विरोध नहीं किया जा सकता, उन्हें खत्म ही कर देना चाहिए। हम डेंगू, मच्छर, मलेरिया या कोरोना का विरोध नहीं कर सकते, हमें इसे मिटाना है। इसी तरह हमें सनातन को भी मिटाना होगा। अब इस तीसरी तस्वीर पर भी गौर फरमाइए। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के बेटे और कर्नाटक में मंत्री प्रियांक खड़गे ने उदयनिधि के अंदाज में ही बयान दिया, पर उन्होंने सनातन शब्द का कहीं जिक्र नहीं किया। उन्होंने कहा कि कोई भी धर्म जो बराबरी को बढ़ावा नहीं देता और मानव को सम्मान से वंचित रखता है, वो धर्म नहीं है।
I said any religion that discriminates between fellow human beings is not a religion. And I follow the constitution, which gives everybody the dignity of being a human.
एक तरफ इंडिया गठबंधन के बड़े बड़े चेहरे सनातनी विरोध का रास्ता अपना रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ इन तस्वीरों पर भी निगाहें दौड़ाइए। इन्हें पहचान की जरूरत नहीं। चंद्रशेखर जी के पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष यानी कि ये Laluyadav है, जो मंदिर मंदिर दौड़ लगा रहे हैं। कभी मुंबई में सिद्धि विनायक में शीश झुकाते हैं तो कभी ससुराली इलाके में थावे भवानी के दरबार में हाजिरी लगाते हैं, कभी हरिहर नाथ के मंदिर में मत्था नवाते हैं तो कभी बाबा धाम देवघर में जय भोले जय शंकर के जाप लगाते हैं। इधर लालू जी मंदिरों में शीश झुकाते नहीं थक रहे और उधर rahulgandhi पेरिस पहुंचकर गीता को याद कर रहे हैं। गीता और अन्य उपनिषदों पर बखान करते हैं और वहां के लोगों को इसे पढ़ने, इसमें दिए गए संदेशों पर चलने की सलाह देते हैं। जहां दक्षिण भारतीय भाजपा विरोधी नेता सनातन पर सवाल खड़ा कर रहे हैं, वहीं अपवादों को छोड़कर उत्तर bharat के नेता इससे इत्तेफाक नहीं रखते। tmc नेता और पश्चिम बंगाल की सी एम ममता बनर्जी ने तो पहले ही स्थिति साफ कर दी थी। उन्होंने stalin के बयान से असहमति जता दी थी। आम आदमी पार्टी के नेता arvindkejriwal तो सनातन मसले पर भले कोई टिप्पणी ना करे, लेकिन वो समय समय पर हनुमान भक्ति जरूर दिखाते रहते हैं। rjd के नेता और बिहार के डिप्टी सी एम तेजस्वी यादव भी मानते हैं कि किसी एक धर्म के बारे में टिप्पणी उचित नहीं।
भारतीय संविधान में सभी धर्मों के प्रति सम्मान का भाव दर्शाया गया है, तो किसी धर्म पर प्रतिकूल टिप्पणी नहीं करनी चाहिए। एक ही गठबंधन के अलग अलग नेता अलग अलग राह पर क्यों हैं? अगर ये ऐसी रणनीति के साथ राजनीतिक अखाड़े में उतरेंगे तो आपको नहीं लगता कि जनता इनके वादों पर विश्वास नहीं कर पाएगी? जरूरत है अपनी जमीनी मुद्दे को जांचने की, क्योंकि इंडिया गठबंधन की ये rajneeti NDA को फायदा पहुंचाते नजर आ रही है। ऐसे में इनकी आपसी मतभेद और अलग अलग सोच इनके लिए घातक और दूसरी गठबंधन यानी कि NDA के लिए लाभकारी बनती जा रही है। आपको इस रिपोर्ट को लेकर क्या कुछ कहना है, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं। बाकी की खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।
மிகவும் சிறப்பாக அமைந்திருக்கின்றது. சனாதன எதிர்ப்பு மாநாடு என்று போடாமல் சனாதன ஒழிப்பு மாநாடு என்று நீங்கள் இதை போட்டிருக்கிறீர்கள், இதை அழைத்திருக்கிறீர்கள், இந்த நிகழ்ச்சிக்கு பெயரிட்டீர்கள். அதற்கு என்னுடைய வாழ்த்துக்கள். சிலவற்றை வந்து நாம் ஒழிக்கத்தான் வேண்டும், எதிர்க்க முடியாது. கொசு, டெங்கு காய்ச்சல், மலேரியா, கொரோனா இதையெல்லாம் வந்து நம்ம எதிர்க்கக்கூடாது, ஒழித்து கட்ட வேண்டும். அப்படிதான் இந்த சனாதனம். சனாதனம் என்பதை எதிர்ப்பதை விட ஒழிப்பதே நாம் செய்ய வேண்டிய முதல் காரியமாகும்.
दो दिन से आप इस देश की संस्कृति का, इस देश के इतिहास का, सनातन धर्म का अपमान कर रहे हैं। एक वित्त मंत्री का बेटा और एक मुख्यमंत्री का बेटा, वो कह रहे हैं सनातन धर्म को समाप्त कर देना चाहिए। इन लोगों ने वोट बैंक की और तुष्टिकरण की rajneeti करने के लिए सनातन धर्म को समाप्त करने की बात की है। आज ये यूपीए कहती है, कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष कहते हैं मोदी जी जीतेंगे तो सनातन का राज आएगा। अरे सनातन का राज लोगों के दिल में है, उसको कोई हटा नहीं सकता। ध्यान से सुनिएगा, हिसाब मांगना है राहुल बाबा का। उन्होंने कहा उन्होंने कहा कि जो हिंदू संगठन है ये लश्करे तोयबा से भी खतरनाक है।